Ladies and gentlemen, 44th model, module of Rise and Rise of Capitalism. एक शेर के साथ आगाज़ करता हूँ जी। वहम ये तुझको अजब है जमाल कम नुमा, वहम ये तुझको अजब है ए जमाल कम नुमा, जैसे तू तुझ में सब कुछ हो मगर तू दीद के काबिल ना हो, जैसे तुझ में सब कुछ हो मगर तू दीद के काबिल ना हो। वहम ये तुझको अजब है ए जमाल कम नुमा। सो कैपिटलिज्म और राइज ऑफ कैपिटलिज्म को मैं जमाल कम नुमा, यानी उसको लगता है कि वो बहुत हसीन है लेकिन उसका जमाल वो कम नुमा है। ये वहम है उसको कि उसके अंदर बड़ा ज़बरदस्त जमाल है, और उसको ये भी लगता है कि उसके अंदर सब कुछ है लेकिन वो दीद के काबिल नहीं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि कैपिटलिज्म जब अपने प्रॉफिट मोटिव्स की तरफ जाएगी तो अपनी ह्यूमैनिटी को माइनस करेगी, उसको सिर्फ और सिर्फ अपने लेन देन से फ़र्क होगा। आपने ऐसे हॉस्पिटल्स देखे होंगे, आपने ऐसे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स देखे होंगे जो सिर्फ अपनी फ़ीसों की खातिर जो है वो लोगों के फ्यूचर बर्बाद करते थे। ये एसेंस जो है वो कैपिटलिज्म में आना शुरू हो गया। इसी तरीके से फैक्ट्रीज़ के अंदर लोगों की, मज़दूरों की उंगलियां कटना शुरू हो गई और लोगों के जो है वो बच्चे स्कूलों से आउट होना शुरू हो गए, और अगर लेबर जो है वो बीमार हो जाता था तो उसके ऊपर कुछ नहीं आ, आता था। लेकिन कैपिटलिज्म की बेसिक एसेंस में ऐसा नहीं था। वो लेबर लॉ, लेबर वेज और वेज रेट के ऊपर बात करते हुए लेबर की सेफ्टी के ऊपर भी बात की जाती थी, लेकिन ये आहिस्ता आहिस्ता उसको माइनस कर दिया, यानी एडम स्मिथ के ही बेसिक आइडिया को माइनस कर दिया गया। अब हम राइज ऑफ कैपिटलिज्म को के जो है वो पॉइंट्स के ऊपर जाते हैं कि प्रोटेस्टेंटिज्म के अंदर देखें कि favoured the rise of capitalism by endowing profit making with an amazingly good conscience. अच्छा, यहाँ पर आप ये देखते हैं कि वेबर जो है वो इसमें एथिक्स के ऊपर बात करके लेकर आता है और मुसलसल वो कहता है कि भाई मज़हब को आप जो है पूरा तरह नहीं लेकर आते तो प्रोटेस्टेंट एथिक्स की तरफ ले आए। फिर वो कहता है कि contribution to the understanding of the manner in which the ideas in case of religious ideas becoming the effective force in the history. वो ये कहता है कि मज़हब को इफेक्टिव फोर्स के तौर पर इस्तेमाल किया जाए। अच्छा, आपने नहीं अल मुनकर का लफ्ज़ सुना होगा। अल नहीं अल मुनकर क्या है?
ये करना है, ये नहीं करना, इससे फ़ायदा होगा, इससे नुकसान होगा। आपने पूरे कुरान मजीद के अंदर जो है, और यार आप अगर आप पूरा देखें कि जितने सुहफ़ इब्राहिमी से लेके जितनी डिवाइन या आपकी गॉस्पल्स हैं, उनके अंदर सारों के सारे जितनी भी चीज़ें आई हैं इंसानियत की बुराई के लिए जो चीज़ें होंगी उसके लिए आपको गुनाह का दर्जा दिया गया। यानी वो गुनाह नहीं जिससे इंसान, देखें जिस जिस से चीज़ से इंसान को नुकसान होगा उसको माइनस कर दिया गया। मसलन हर वो चीज़ की ज़्यादती जो इंसान को नुकसान देगी मना कर दी गई। आपको नशा इसलिए मना किया गया है कि उसकी वजह से आपसे वो अनकॉन्शियस काम ना हो जाए जो इंसान नहीं करना चाहता। इसी तरीके से आपको और भी बेशुमार चीज़ों से मना किया गया, लेकिन प्रोडक्टिविटी अगर आप खुद काम कर रहे हैं तो आपको फैक्ट्री लगाने की इजाज़त दी गई। तो एक आदमी ज़्यादा प्रॉफिट इसलिए कमा सकता है ताकि वो चार सौ और लोगों को भी, उनके लिए भी एक छत फराहम करे, उनको प्रॉफिट दे, उनके लिए एक प्लेटफॉर्म दे और लोग भी काम करें। इसमें आपने देखा होगा जर्मन आइडियोलॉजी के अंदर जब बी एम डब्ल्यू बनती है, मर्सिडीज़ बनती है, बाकी ब्रांड्स बनते हैं, तो उनके अंदर भी मोटिव यही होता है कि इंसानों की खिदमत की जाएगी और प्रोडक्शन भी बढ़ेगी। लेकिन आगे आगे फाशिस्ट जो कैपिटलिज्म है वो बढ़ता जाता है। जर्मनी की रिट ही ये थी कि वो टेक्नोलॉजी क्वालिटी प्रोडक्ट्स नहीं बनाते थे। और से भी बहुत सी प्रोडक्ट हैं, मैं नाम नहीं लेता और किसी मुल्क का नाम भी नहीं लेता। अगर कार चालीस लाख की बन रही है और इसको इंसान के सेव करने के लिए पंद्रह उसके जो है वो सेफ्टी बैग्स नहीं निकल रहे, तो इसका मतलब है ये फाशिस्ट रूथलेस कैपिटलिज्म। अगर एक गाड़ी छः लाख की बन रही है किसी मुल्क के अंदर और उसके अंदर पंद्रह से बीस आपके बैग्स निकलते हैं, आपके मेन एरियाज को बचाते हैं, आपकी हेड इंजरी को रोकते हैं, आपने घुटने की इंजरी को रोकते हैं, आपके हार्ट के ऊपर प्रेशर यकदम नहीं पड़ेगा, आपकी बैकबोन की सेफ्टी करते हैं। और अगर छः लाख की गाड़ी अगर आपको किसी डीप के अंदर अंधेरे में जाते हुए अगर आपको थोड़ी सी नींद आ गई और वो आपको वाइब्रेट करके उठाती है, ये सेंसर्स लगे हुए हैं, तो ह्यूमन ह्यूमैनिटी सेव करने के लिए टेक्नोलॉजी बनी है तो गुड है, अच्छा है। लेकिन अगर आपकी जो है वो चालीस लाख की प्रोडक्ट के अंदर सिर्फ सिर्फ ये है कि वो ऊपर का फैलाव कितना है और लोग उसको देख के कहते हैं कि यार बड़ी क्लास कार है, तो ये अगर ये देखकर अगर आप ये समझते हैं तो फिर इसका मतलब है आपकी सोसाइटी गलत ट्रेंड्स को फॉलो कर रही है। यही आइडिया जो है वो उठाते हैं और वेबर साहब भी उसको कैपिटलिज्म के साथ रिलेट करते हुए कहते हैं कि capitalist economic system is in the cell. He says it takes on a life of its own, becoming a tremendous cosmos on which everyone, employers and employee alike, must submit. So what the cosmos says, tremendous cosmos says is what? So it should be the beneficial for the employer and employee. Quran मजीद इसके ऊपर बहुत ही खूबसूरत जुमला कहता है।
हमने तुम्हें माल इसलिए नहीं दिया कि तुम सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए करो, हमने तुम्हें माल तकसीम करने के लिए दिया है। और अगर तुम्हारे तकसीम कुनिंदगान के अंदर ये माल उतना ही तकसीम ना हुआ जितना हमें तुमने दिया है, तो हम यकीनन तुम्हारी पकड़ करेंगे। सो इससे समझने की कोशिश करें कि वेबर साहब भी यही कहते हैं कि डिविनिटी को इस्तेमाल कीजिए अपनी प्रोडक्टिविटी की तरफ, और प्रोडक्टिविटी को सोशल चेंज के साथ इबारत कीजिए। जब तक आपकी सोशल चेंज नहीं आएगी तब तक आप बेहतर एंटरप्रेन्योरियल एनवायरनमेंट डेवलप नहीं कर सकते। बाकी चीज़ें नेक्स्ट पे। Thank you very much.